Beti ka Vivah-Amrutrai ji ka Jeevani Ansh. लड़की सयानी हुई या नहीं हुई, यह चीज़ हमारे यहाँ बहुत कुछ इस पर भी निर्भर होती है कि उसे स्कूल कॉलेज की शिक्षा मिल रही है या नहीं। जो लड़की पढ़ रही है उसके शादी ब्याह के बारे में समाज ज़्यादा चिंतित नहीं होता, लेकिन जिस लड़की के साथ ऐसी कोई कैद नहीं है, उसके पंद्रह सोलह की उम्र तक पहुँचते ही समाज उसके ब्याह को लेकर व्यस्त और चंचल हो उठता है। कहने वाले कहने लग जाते हैं कि अमुक ने सयानी लड़की बिन ब्याही घर में डाल रखी है, लड़की में कहीं कोई ऐब तो नहीं है जो उसका ब्याह नहीं होता। सदगृहस्थ की असल चिंता का कारण यही वाचाल समाज है। मुंशी जी के बेटी के साथ भी यही बात थी। स्कूल कॉलेज की पढ़ाई का सुयोग उसको नहीं मिला या नहीं दिया गया। कुछ रोज़ लखनऊ के आर्य महिला विद्यालय में गई, मगर फिर वहाँ से भी उसे छुड़ा लिया गया। आज जहाँ अनपढ़ लड़की पर उंगलियाँ उठती हैं, चालीस पैंतालीस साल पहले पढ़ी लिखी लड़की पर उठा करती थी। लड़की को पढ़ाना अपने आप में एक क्रांति थी। मुंशी जी भी इस क्रांति के लिए तैयार न थे। ये ठीक है कि उसके जीवन की परिस्थितियाँ काफ़ी अव्यवस्थित रहीं। बेटी महोबे में पैदा हुई थी, बस्ती में वह बहुत ही छोटी थी, गोरखपुर में भी छोटी ही थी, और जब कुछ कुछ इस उम्र को पहुँची कि घर में ककहरा और बारह खड़ी पढ़ाने से ज़्यादा कुछ पढ़ने की बात सोची जा सकती, तभी मुंशी जी का गोरखपुर का आपदाना छूट गया। सरकारी नौकरी से इस्तीफा देते समय मुंशी जी ने सोचा था कि शांति से घर बैठेंगे, लिखेंगे पढ़ेंगे, देश सेवा करेंगे। लेकिन शुरू से ही गरीबी ने पैर में जो चक्कर बाँध दिया था वह अब भी नहीं छूटा। तंगदस्ती भी बनी रही और दर दर का भटकना भी बना रहा। कानपुर, बनारस और लखनऊ किसी जगह जमकर रहना नहीं हो सका। बनारस में बहुत बार शहर छोड़कर देहात में रहना पड़ा, जहाँ से लड़की को शहर भेजकर पढ़ाना संभव न था। जो कुछ इत्मीनान या आसूदगी मिली वह लखनऊ में। बेटों की पढ़ाई, जो दोनों अपनी बहन से छोटे थे, वहीं शुरू हुई। लेकिन बेटी की पढ़ाई शुरू करने के लिए तब तक ज़्यादा देर हो चुकी। आधे मन से कुछ कोशिश ज़रूर हुई, लेकिन आधे मन से ही। किस्सा कोता वह पढ़ नहीं सकी और चूल्हा पकड़े बैठी रही, जो कि घर की सयानी लड़की का काम है। माँ उन दिनों बराबर बीमार रहती थी। संभव है बेटी को स्कूल से हटाकर घर के कामकाज में लगाए रखने का यह भी एक कारण हो। इन सब के बाद भी यह मानना कठिन है कि बेटी को ठीक से शिक्षा का सुयोग न देने के पीछे और भी कोई कारण नहीं था। जहाँ तक प्रमाण मिलता है, जिसमें उनकी इसी काल की लिखी हुई शांति जैसी कहानियों का प्रमाण भी है, उसका बड़ा कारण यह था कि पढ़ी लिखी लड़कियों की तरफ से उनके मन में कहीं यह चोर था कि लड़कियाँ पढ़ लिख कर गृहस्थी के काम की नहीं रह जाती, तितली बनकर यहाँ वहाँ घूमते रहने में ही उनका जी लगता है। अगर इससे अलग भी कोई बात उनके मन में थी तो वह कमज़ोर थी और चारों तरफ एक पिछड़ा हुआ समाज था जो लड़कियों की पढ़ाई को अच्छी निगाह से नहीं देखता था। लिहाजा बेटी घर के भीतर और घर के बाहर समाज के पिछड़ेपन का शिकार हुई और मामूली हिंदी से ज़्यादा कुछ न पढ़ सकी। अब उसके ब्याह का मसला दरपेश था। उन दिनों मुंशी प्रेमचंद लखनऊ में नंबर टू हिवेट रोड के मकान में रहते थे, जिसमें आजकल डॉक्टर पाठक का होम्योपैथिक दवाखाना है। नीचे मकान मालिक रहते थे, वहीं पाठक साहब और ऊपर के दो हिस्सों में किराएदार, एक में मुंशी जी और दूसरे में हरिनंद या डॉक्टर भट्ट, जिनका जिक्र ऊपर आ चुका है। मुंशी जी ने एक रोज़ उनसे कहा, उन्होंने सागर जिले के अपने एक सहपाठी प्रभुदयाल से कहा। प्रभुदयाल ने, जो खुद विवाहित थे, अपने एक छोटे मौसेरे भाई का संकेत दिया। मुंशी जी ने फौरन उसी पते पर दशरथलाल साहब को खत लिखा, जो वर के बड़े बहनोई थे और घर का सारा कामकाज देखते थे। पत्र कुछ इस प्रकार था। मैं बनारस के पास एक देहात का रहने वाला आपकी ही बिरादरी का व्यक्ति हूँ। बनारस से चार मील दूर आजमगढ़ रोड पर एक गांव है, लम्ही, मौजा मड़वा, वही मेरा मकान है। इन दिनों माधुरी कार्यालय में संपादक का काम करके आजीविका चला रहा हूँ। मैं सामाजिक अत्याचारों से सताया हुआ व्यक्ति हूँ। इस समय मेरे सामने एक गंभीर समस्या अपनी लड़की की शादी की है। मुझे ऐसा लगता है कि आपके सहयोग से वह सुलझ सकती है। मेरे कई रिश्तेदार यूपी में फैले हुए हैं। मैं चाहता हूँ कि आप चिरंजीव वासुदेव प्रसाद के लिए मेरा प्रस्ताव स्वीकार करें। मेरे विषय में और जो कुछ जानना चाहें लिखिए, सहर्ष उत्तर दूंगा। यह खत पाकर दशरथलाल साहब ने फौरन, जैसा कि घर के बड़े के लिए उचित था, प्रभुदयाल साहब को एक खत यह मालूम करने के लिए लिखा कि क्या यह वही मशहूर उपन्यासकार प्रेमचंद हैं। प्रभुदयाल साहब ने जवाब दिया कि जी हाँ, यह वही मशहूर मुंशी प्रेमचंद हैं। तब फिर दशरथलाल साहब ने कुछ विनम्र किंतु अनुभवसिद्ध शब्दों में मुंशी प्रेमचंद के खत का जवाब दिया।
आपका पत्र मिला। ऐसा पत्र तो सौभाग्य उदय से ही प्राप्त होता है। आपने अपना पूरा परिचय नहीं दिया है, पर मुझे पता चल चुका है। सूरज को चिराग लेकर नहीं देखा जाता। आप ही की तरह मुझ पर भी यह एक महान उत्तरदायित्व है और उससे मुझे उबार लेने के लिए आपका सहयोग भी उतना ही आवश्यक है। यह अवश्य बता देना चाहता हूँ कि यह देहात है, सामाजिक कुरीतियों का अभाव यहाँ भी नहीं है। यद्यपि मुझे और अनुमानतः मेरी सास साहबा को भी इसकी ज़्यादा परवाह नहीं है, तो भी इस घर के इतिहास, इसकी प्रतिष्ठा और मर्यादा के प्रकाश में मेरे कर्तव्य पालन में कुछ विशेषताएं रहेंगी और मुझे आशा है कि आप उसकी सुविधा मुझे देंगे। अतः मुझे पहले से मालूम हो जाना चाहिए कि शादी में आप कितना खर्च करना चाहते हैं और उस खर्चे का कितना हिस्सा ऐसा होगा जिससे मुझे व्यावहारिक सहायता मिल सकेगी। और यह भी स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि यह किसी रईस का घर नहीं है, साधारण ज़मींदारी परिवार है और लड़का अपने घर का आप मालिक है। हाँ, दाल रोटी का सुख उसे अवश्य प्राप्त है। बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ, चिट्ठियाँ दौड़ने लगी। फिर बाबू दशरथ लाल अपने एक अंतरंग सखा के साथ किसी बहान से लखनऊ भी पहुंच गए और बातों बातों में लड़की को देखने की इच्छा भी व्यक्त की। मुंशी जी अंदर गए, पत्नी से कहा कि वे लोग लड़की देखना चाहते हैं। पत्नी ने कहा, ठीक है, वे लोग लड़की देखना चाहते हैं तो हम लोग दिखाएंगे, लेकिन घर पर नहीं दिखाएंगे। फिर जब मुंशी जी उठकर बाहर जाने लगे तो उनकी पत्नी ने स्त्री की सहज व्यवहार बुद्धि से पूछा, अरे उन लोगों का मुंह वो भी कुछ मीठा कराओगे कि यूं ही? घर में उस समय और कोई न था, इसलिए मुंशी जी खुद ही गए और पास के एक हलवाई के यहाँ से मिठाई ले आए। मुंह मीठा होने के बाद यह तय पाया कि अगले रोज़ दोपहर को तीन बजे आप लोग अजायब घर पहुंच जाइएगा, हम लोग भी लड़की को लेकर पहुंच जाएंगे। वहाँ हम लोग आपस में पुराने मुलाकातियों जैसी बातें करेंगे और फिर वहीं से बनारसी बाग चलेंगे, चिड़ियाघर और सब देख दाख कर साथ साथ घर लौटेंगे। इतनी देर में आपको काफ़ी मौका लड़की को देखने और समझने का मिल जाएगा। सब कुछ हुआ और जैसे कि इस बातचीत में थोड़ी सी बदमज़गी भी एक ज़रूरी चीज़ हो, वह भी हुई। लड़का खुद लड़की को देखे, इस बात को लेकर मुंशी जी ने उसके लिए कतई इनकार कर दिया और दो एक तेज़ चिट्ठियों का विनिमय भी हुआ। आखिर बाबू दशरथलाल ही को झुकना पड़ा और तान इस पर टूटी कि लड़के की माँ और बहन जाकर लड़की को देख लें।
लेकिन जिस चीज़ ने मुंशी जी का मन अपने होने वाले दामाद की तरफ बहुत नर्म बना दिया था, वह थी उसकी एक चिट्ठी जिसकी नकल दशरथलाल साहब ने भेजी थी। शादी मुझे मंजूर है, इसका ख्याल रहे कि जिस घर में मेरी शादी हो वह घर दिवालिया न किया जाए। शादी ब्याह एक दिन का रिश्ता नहीं, हमारा उनका यह तीन पुश्तों का रिश्ता होगा, इसलिए आप उनको दिवालिया न कीजिएगा। खानदान भी कोई ऐसा वैसा नहीं था। वासुदेव के पिता मुंशी भवानी प्रसाद कस्बा मदारीपुर जिला जालौन यूपी के रहने वाले थे। दो साल की अवस्था में ही उनके पिता की मृत्यु हो गई। तब उनके मामा, जो मीजा कुपुर्दा जिला छिंदवाड़ा सीपी के रहने वाले थे, उनको अपने साथ लिवा ले गए और वहीं उनकी शिक्षा दीक्षा हुई। शासन व्यवस्था उन दिनों की बहुत अस्त व्यस्त थी। उनके मामा कुछ लोगों की शरारत से एक कत्ल के मुकदमे में फांस दिए गए और काले पानी की सजा पर गए। फिर मुंशी भवानी प्रसाद की शादी देवरी जिला सागर के लाला मन्नूलाल की इकलौती लड़की से हुई। संयोग की बात कि लाला मन्नूलाल 1857 के कुछ बाद, जबकि वह लगान की वसूली पर गए हुए थे, मार डाले गए। अब घर में उनकी बेवा के सिवा और कोई न था। इस ख्याल से मुंशी भवानी प्रसाद को देवरी बुला लिया गया। देवरी के अलावा और भी पाँच छह गांव उनकी मिल्कियत में थे। मुंशी भवानी प्रसाद ही उन सब का इंतज़ाम करते रहे और विरासतन भी जायदाद उन्हीं को मिली। मुंशी भवानी प्रसाद बड़े धार्मिक व्यक्ति थे। सवेरे चार बजे उठकर स्नान करते थे और गाय की पूजा करते थे। फिर मंदिर जाकर पुजारी की पूजा करते थे और उसके उपरांत श्री देव मुरलीधर की पूजा करते थे, जिनके नाम पर देवरी का कस्बा बहुत पहले से वक्फ था। वह म्युनिसिपैलिटी के उपसभापति थे, ऑनररी मजिस्ट्रेट थे, आर्म्स एक्ट से मुस्तसना थे, यानी उनको हथियार रखने की आज़ादी थी। लेन देन में वह बहुत साफ थे और अपने व्यक्तित्व और शिष्ट व्यवहार के कारण जनता के बीच और सरकारी क्षेत्रों में उनका एक सा मान था। अर्ध सरकारी पत्र व्यवहार में देवरी के गवर्नर के नाम से उनका उल्लेख होता था और जनता उन्हें सरकार कहकर पुकारती थी। यह उनके पद से भी अधिक उनके व्यक्तित्व का ही सम्मान था। धर्म प्रचार में उनकी बड़ी रुचि थी। इसी प्रसंग में वह अक्सर उस समय में बड़े बड़े विद्वानों जैसे पंडित ज्वाला प्रसाद मिश्र, पंडित दीनदयाल वाणी भूषण, स्वामी हंस स्वरूप आदि को बुलाकर उनके व्याख्यान कराया करते थे। कट्टर सनातन धर्मी होने के नाते उन्होंने सत्यार्थ प्रकाश के खंडन में एक पुस्तक भी लिखी, दयानंद मत विद्रावण।
इसी तरह की एक पुस्तक उन्होंने और लिखी, भास्कराभास निवारण। उनके पुस्तकालय में चारों वेद, अठारहों पुराण, छह शास्त्र और उनकी अनेक टीकाएं, महाभारत, वाल्मीकि रामायण, निर्णय सिंधु और धर्म सिंधु आदि पुस्तकें दूर दूर से मंगाकर एकत्र की गई थी। सन 1905 में बंग भंग आंदोलन के समय जो राजनीतिक लहर उठी, उसने उनको भी अपने साथ लपेट लिया। उस आंदोलन के साथ साथ जैसा कि विदित है, स्वदेशी का आंदोलन, विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का आंदोलन, मद्य निषेध और विदेशी चीनी के परित्याग का आंदोलन भी धीरे धीरे उठ खड़ा हुआ। जब ये चीज़ कुछ जड़ पकड़ने लगी तो अंग्रेज़ अधिकारियों के कान खड़े हुए। उनकी तहकीकात शुरू हुई और उनका सबसे पहला वार, जैसा कि उचित ही था, मुंशी भवानी प्रसाद पर हुआ। उनके विरुद्ध सबसे बड़ा प्रमाण रुड़की के हीरालाल गुप्त द्वारा प्रकाशित विलायती चीनी से धर्मनाश होता है नामक पुस्तक थी, जिसकी पुश्त पर इस आशय की कुछ बात छपी थी कि हम देवरी के मुंशी भवानी प्रसाद का साधुवाद करते हैं, जिन्होंने प्रचारार्थ इस पुस्तक की हजार प्रतियां मंगाईं। इसी प्रकार उन्होंने लोकमान्य तिलक की लिखी हुई स्वदेशी का बायकॉट भी बड़ी संख्या में मंगवाई और लोगों में बांटी। तभी सुनते हैं कि लोकमान्य तिलक से उनका पत्र व्यवहार भी हुआ, जिसमें अधिकतर राजनैतिक और धार्मिक प्रश्नों की चर्चा रहा करती थी। घर की तलाशी में पुलिस को लोकमान्य तिलक के कुछ पत्र भी मिले थे। मुकदमे की दूसरी पेशी देवरी से 16 मील दूर एक निर्जन स्थान में रखी गई, ताकि लोग वहां न पहुंच सके और कोई बलवा न हो। वहां उनके बाईस हजार रुपये नकद की जमानत मांगी गई और लोगों को बड़ा आश्चर्य हुआ, जबकि वहां से 30 मील दूर रहने वाले एक सुनार ने, जो और बहुत से तमाशियों के साथ वहीं खड़ा था, जमानत की इतनी बड़ी रकम देना मंजूर किया। लेकिन किसी वजह से जमानत उस वक्त नहीं ली गई और बाद में अपील करने पर जमानत की रकम घटकर 2000 रह गई। यह जमानत एक साल के लिए देनी पड़ी और यह एक साल का समय देवरी से बाहर रहकर गुजारना पड़ा। इस फैसले की अपील जबलपुर के सेशन जज के यहाँ की गई, पर जमानत बहाल रही। अंत में जुडिशल कमिश्नर के यहाँ अपील हुई। जुडिशल कमिश्नर स्टीवंस नाम का एक आयरिश आदमी था। उसने बड़ी हिम्मत से काम लिया, जो ऐसे एक मुकदमे में, जो कि शायद प्रांत का पहला राजद्रोह का मुकदमा था और जिसकी जड़ें इतनी दूर दूर तक पहुंचती थी कि उसमें नासिक और मांडले की जेलों में लोकमान्य तिलक तक की गवाही रिकॉर्ड की गई। मुजरिम की अपील मंजूर की और उसे इज्जत के साथ बरी करते हुए अपने फैसले में लिखा, यह बड़े खेद की बात है कि महज सुनी सुनाई बातों के आधार पर इतने धर्मभीरु, न्यायपरायण और धर्मात्मा व्यक्ति को इतना ज़्यादा सताया और परेशान किया गया।
यह स्टीवेंस की सरकारी ज़िंदगी का आखिरी मुकदमा था। इसके बाद ही वह यहाँ से चला गया। स्टीवेंस के फैसले से सरकार काफ़ी मुश्किल में पड़ गई। उसे बहुत नीचा देखना पड़ा और उसने अपने मुंह की लाज बचाने के ख्याल से मिस्टर क्रासवर्ट को, जो सेटलमेंट कमिश्नर थे, मुंशी भवानी प्रसाद के पास राजीनामे का पैगाम लेकर भेजा। राजीनामे की एक शर्त यह थी कि देवरी के किसी प्रमुख स्थान पर शाही दरबार की यादगार के तौर पर एक चबूतरा बनवा लिया जाए। उसके एवज़ में मुंशी भवानी प्रसाद के तमाम अख्तियाराम और हथियार उन्हें वापस दे देने का वायदा सरकार की तरफ से किया गया। क्रॉसवेट साहब ने उनको समझाया कि यह एक सुनहरा मौका है, इसको हाथ से न जाने दीजिए। इसके जवाब में मुंशी भवानी प्रसाद ने वही बात कही जिसकी उनसे आशा की जा सकती थी। उन्होंने कहा, मैं भाग्यवादी आदमी हूँ। दो रुपये की मॉनिटरी से मैंने अपनी ज़िंदगी शुरू की थी और भाग्य के ही बल पर आज मैं इतनी बड़ी सरकार का विरोधी स्वीकार किया गया और भाग्य के ही भरोसे इस आक्षेप और दुर्दशा से मुक्त हुआ। अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, आप अपना राजीनामा वापस ले जाइए। अब क्या बचा जानने समझने को। दो चार व्यावहारिक बातें हुई और शादी तय हो गई। बारात बनारस के स्टेशन पर सवेरे आठ बजे पहुंची। वहां से पाँच मील दूर लमही जाना था। रास्ता खराब, ईंट के भट्टे वालों की कृपा से सड़क में तमाम गड्ढे ही गड्ढे। सूखा है तो धुस्सा, बारिश है तो कीचड़, यानी इक्का बग्घी के फंसाने का और हिचकोलों का बंदोबस्त दोनों हालतों में अच्छा। शहर से चलने में ही देर हो गई थी। लम्ही पहुंचते पहुंचते शाम हो गई। जनवासा स्कूल में दिया गया था। द्वारचार हुआ, बताशे भी फेंके गए, पैसे भी लुटाए गए, लेकिन सब कुछ मुंशी जी के बड़े भाई बलदेव लाल ने किया। द्वार पूजा भी मुंशी जी ने न की। द्वारचार के बाद जब बारात जनवासे गई तो उनकी पत्नी ने कहा, द्वार पूजा आपको करनी चाहिए थी। उन्होंने जवाब दिया, मुझसे ये रस्में न होंगी। पत्नी ने कहा, कन्यादान तो आखिर आपको ही करना होगा। उन्होंने कहा, कन्यादान कैसा? बेजान चीज़ दान में दी जाती है, जानदार चीज़ों में तो गाय ही दी जा सकती है, फिर लड़की का दान कैसा? यह सब मुझे पसंद नहीं। आखिर जब रात को शादी हुई और कन्यादान का अवसर आया तो मुंशी जी उठकर अपनी जगह से नहीं आए। बहुत समझाया गया मगर न माने। आखिरकार डॉक्टर भट्ट जाकर उनको ज़बरदस्ती गोद में उठा लाए और मंडप में बैठा दिया। तो भी कन्यादान किया लड़की की माँ ने। मुंशी जी मूर्तिवत बैठे रहे।